and welcome back to youtube channel आश्यो टॉक्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Infosys के तरफ से है निव अपडेट के बारे में जैसे कि आपने प्रिवेस वीडियो में देखा था Infosys की जॉइनिंग अपडेट आज चुके है इसी के बारे में हम डिसकस करने वाले है कि जो प्रिट्रेनिंग प्रोग्राम है Infosys का स्टार्ट होने वाला है सबी चीज़े हम डिटेल में डिसकस करने वाले उससे पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है अगर आपको ये मेल आया है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजे चलिए बिना खिसदेरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहली चीज तो मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस तरगा मेल कैंडेट को आया था Infosys Virtual Pre-Training Program जहाँ पे क्लियरली मेंचन किया गया था कि Infosys का Pre-Training Program जो है 4 weeks का जो 1st of July से स्टार्ट होने वाला है अगर आप इस अपोर्ट चीक लिए इंट्रेस्टेड हो तो यहाँ पे आपको सर्वे फॉर्म दिया गया था सर्वे फॉर्म में यस क्लिक करना था यह एक assessment इसके बाद Pre-Training में आपका assessment भी होने वाला है और इसके बारे में सभी details यहाँ पे आपको दी गए थी अगर आप यह pass कर लेते हो तो आपको Infosys में training के लिए भी पुलाया जाएगा in person जो की महसूर में training होती है उसके बारे में तो इसके regarding मैंने आप सभी के लिए अपडेट बना जया था है आप सभी ने अपडेट भी कर जया था अब उसके बाद Infosys के तरफ से new mail आया है जहां पर आप देख सकते हो Dear all greeting from Infosys We are happy to have received your confirmation through the survey अगर आपने एक survey में yes किया था तो उसके बाद आपको इमेल रिसी हुआ है Communicated to you earlier the pre-training is scheduled for you from Monday July 01 2024 देख सकते हो 1st of July से training program start होने वाला है यह pre-training program होने वाला है जो कि 1st of July से 24th of July तक के रहने वाला है and session रहने वाला है आपके online sessions होने वाला है Monday to Friday 9.30 a.m. से 5.00 p.m. यह आपका timing होने वाला है and session join करने के लिए आपको link दी गई है इस link से आपको join करना होगा and यहाँ पर आपको password and access code दिया जाएगा इसे के थुरू आपको join करना होगा आप अपने personal email ID से इस पर login कर सकते हो जिससे आपने Infosys के लिए apply किया था and यहाँ पर आपको और भी additional instruction दिये गए कि आपको यहाँ पर क्या करना होगा आपको यहाँ पर एक document दिया जाएगा जहाँ से आप Java 17 and Eclipse डाउनलोड कर सकते हो जहाँ से आपको Java के बारे में सिखाया जाएगा Java Stated आपको knowledge दिया जाएगा Java language का तो यह आपको देखने मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो होना चाहिए जो के below system requirements है वो पूरी करनी चाहिए कौनसी-कौनसी requirements है सबसे पहले गूगल Chrome browser होना चाहिए जिसमें two version of current version होना चाहिए within two version मतलब latest Google Chrome का update होना चाहिए आपके पास जो laptop होना चाहिए उस पे mic and speaker होना चाहिए वीडियो on करने के लिए आपके पास एक webcam होना चाहिए अगर आपके पास laptop है तो वो already होगा अगर उसमें आपके पास PC है तो आप वेबकेम पर्सेस कर सकते हो stable internet connection stable internet connection आप mobile का hotspot भी यूज़ कर सकते हो लेकिन अगर बहुत बार ऐसा होता है कि होट-spot कभी-कभी capture नहीं करता है तो आप Wi-Fi भी यूज़ कर सकते हो फिर उसके बाद जावा का latest update यहां पर बोला गया है जूलू 17 ओके फिर उसके बाद eclipse का update ओके तो यहां पर आप देख सकते हो we are looking forward to meeting you at the session on Monday July 1st 2024 your queries will respect to pre-taining और system requirements will be addressed on Monday ओके सभी चीज़े हैं Monday को आपको inform कर दिया जाएगा तो आपको क्या करना है यह सभी चीज़े ध्यान रखना है आपको अभी तुरंत mail check करना है यह update मैंने आप सभी को दे दिये अगर आपको कोई भी doubt उरता है तो आप मुझे पूच सकते हो and comment section में जो मैं आपको बताने बोला है वो बता दीजे बहुत अच्छी good news आप सभी के लिए वीडियो को शेर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना thank you for watching this YouTube वीडियो till the end